दोस्तों ongc की तरफ से dividend को लेकर काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट आई है। साथ ही साथ में कंपनी ने यहाँ पे रिकॉर्ड डेट भी अनाउंस कर दी है dividend को देने की। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की हम पूरी बात करेंगे, बात करेंगे इसके fundamentals, financial, share holding patterns की एंड साथ ही साथ में dividend अनाउंसमेंट की डिटेल्स शेयर करूंगा। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देता हूं आपको ongc के dividend की पूरी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर। दोस्तों ongc की dividend डिटेल्स बता देने से पहले आइए बात कर लेते हैं स्टॉक के और कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की। तो इस स्टॉक ने पास्ट वन ईयर के अंदर में नेगेटिव में रहा इलेवन पॉइंट सिक्स वन परसेंट के नेगेटिव में रिटर्न्स दिए हैं। एंड वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की तो करंटली one hundred and forty six point nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड क्योंकि वन ईयर के अंदर में अप्रॉक्सीमेटली ट्वेल्व परसेंट करेक्ट हो चुका है तो ये काफ़ी अच्छा समय हो सकता है स्टॉक को बाय करने के लिए। वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के बिजनेस की तो इंडिया में जो भी यहाँ पे क्रूड ऑयल होता है उसका सेवेंटी वन परसेंट के आसपास ये कंपनी प्रोड्यूस करती है, जिसकी वजह से जब भी यहाँ पे क्रूड ऑयल की मार्केट के अंदर में, ग्लोबल मार्केट के अंदर में डिमांड बढ़ती है एंड प्राइसेस बढ़ते हैं तो उसी हिसाब से स्टॉक में भी हमें तेजी देखने को मिलती है। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक की परफॉर्मेंस की तो जो इसका 52 वीक लो है वो one hundred nineteen point eight five rupees का है एंड वहीं जो 52 वीक हाई है वो one hundred ninety four point nine five rupees का है। तो अगेन स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने 52 वीक लो की तरफ में मूव कर रहा है, जो कि हमें बताता है कि जो स्टॉक है अभी एक डाउनवर्ड ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है एंड काफ़ी अच्छा टाइम हो सकता है स्टॉक को परचेस करने के लिए। आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स की। तो इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है one lakh eighty three thousand nine hundred and twenty four crore की। एंड वहीं अगर हम बात करें इसके पीई रेशियो की तो सिर्फ 4.41 का है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है पीई रेशियो। पीबी रेशियो की बात करें तो 0.71 का है, इंडस्ट्री पीई 5.51 का है, डेट टू इक्विटी रेशियो भी काफ़ी ज़्यादा है, जीरो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, 0.54 का है सिर्फ, एंड वन के नीचे का डेट टू इक्विटी रेशियो अच्छा माना जाता है। तो कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो भी अच्छा है। आरओई की बात करें, रिटर्न ऑन इक्विटी 18.95% की है, जो कि काफ़ी अच्छी है। ईपीएस की बात करें तो 33.17 का है। dividend यील्ड अगर आप स्पेशली देखें तो आठ परसेंट से ज़्यादा की dividend यील्ड है, जिसका मतलब ये अगर आप इस कंपनी के अंदर में इन्वेस्ट करते हो तो सालाना आपको आठ परसेंट के आसपास का dividend मिल जाएगा आपकी इन्वेस्टमेंट के ऊपर। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के बुक वैल्यू की तो वो two hundred twenty one point seven rupees की है, जो कि इसके करंट प्राइस से काफ़ी ज़्यादा है एंड जो कि काफ़ी अच्छी बात भी है, because आने वाले टाइम में स्टॉक डेफिनेटली अपनी बुक वैल्यू पे तो आएगा ही आएगा। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के फेस वैल्यू की तो वो यहाँ पे फाइव रुपीज़ की है। तो ऑल ओवर अगर हम बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स की तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखती है कंपनी फंडामेंटली वाइज। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रेवेन्यू की टू थाउजेंड एटीन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक के डेटा की। तो टू थाउजेंड एटीन में जब कंपनी का रेवेन्यू था three lakh sixty two thousand crore का, वही टू थाउजेंड नाइनटीन में बढ़ के four lakh fifty three thousand crore पे आया, बट टू थाउजेंड नाइनटीन के बाद से लगातार घटता चला गया टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तक एंड टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के अंदर में वापस से थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड करोड़ पे आ गया था। बट वहीं अगर हम बात करें लास्ट ईयर की, जो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का ईयर रहा है वो कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है एंड कंपनी का जो रेवेन्यू क्लोज किया था टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर में वो five lakh thirty one thousand crore से भी ज़्यादा पे क्लोज किया था।
वहीं अगर हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट की, तो जहाँ 2018 में कंपनी का प्रॉफिट 22,000 करोड़ का था, वही 2019 में बढ़ के 30,000 करोड़ से भी ज़्यादा का हो गया था। बट 2020 के अंदर में थोड़ा सा करेक्ट हो गया, 10,000 करोड़ पे आया एंड 2020 के बाद से लगातार बढ़ता जा रहा है। एंड लास्ट ईयर 2022 के अंदर में कंपनी ने अपने प्रॉफिट को 45,000 करोड़ से भी ज़्यादा पे क्लोज किया है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी की नेटवर्थ की, तो जहाँ 2018 के अंदर में कंपनी की नेटवर्थ 2,02,000 करोड़ की थी, वहीं 2019 में बढ़ के 2,15,000 करोड़ पे आई। 2020 के अंदर में थोड़ी सी करेक्ट हुई एंड 2,05,000 करोड़ पे आई, बट 2020 के बाद से लगातार बढ़ती जा रही है। एंड लास्ट ईयर 2022 के अंदर में कंपनी ने अपनी नेटवर्थ को 2,60,000 करोड़ पे क्लोज किया है। तो कंपनी के ऑल ओवर फाइनेंशियल्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो हमारे पास में लेटेस्ट डेटा है दिसंबर 2022 वाले क्वार्टर का, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में कंपनी का 58.89% का स्टेक है, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में 13.77% का स्टेक है, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में 10.44%, म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास में 8.47% एंड फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में भी काफ़ी अच्छा खासा स्टेक है 8.43% का। अब क्योंकि इतने ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, उसके बावजूद भी यहाँ पे प्रमोटर्स अप्रॉक्सीमेटली 60% होल्ड कर रहे हैं कंपनी का। ये काफ़ी अच्छी बात है because इतने जगहों पे जो है कंपनी के शेयर होल्ड, जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है, जो शेयर होल्डिंग है कंपनी की बेसिकली, वो इतनी ज़्यादा जगहों पे यहाँ पे डाइवर्सिफाई हुई है, उसके बाद भी प्रमोटर्स की काफ़ी ज़्यादा अच्छी होल्डिंग है, ये काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स अगर ऑल ओवर बात करें। एंड वहीं अगर हम बात करें ongc के ऑफिशियल डिविडेंड डिटेल्स की, तो आप लोग कंपनी का जो लेटर है अपनी स्क्रीन के ऊपर में देख सकते हो, जिसके अंदर में कंपनी ने क्लियरली मेंशन किया कि फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी को यहाँ पे कंपनी ने बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है, जिसके अंदर कंपनी यहाँ पे अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स डिक्लेयर करेगी एंड साथ ही साथ में अपना सेकंड इंटर्म डिविडेंड भी डिक्लेयर करने वाली है। एंड इस डिविडेंड की जो रिकॉर्ड डेट है वो कंपनी ने ऑलरेडी अनाउंस कर दी है, वो होने वाली है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी की। तो अगर आपको जो डिविडेंड अनाउंसमेंट आना है उसका बेनिफिट चाहिए तो आपको इस कंपनी के स्टॉक्स को उसकी रिकॉर्ड डेट यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी से 2 से 3 दिन पहले पहले परचेस कर लेना होगा एंड रिकॉर्ड डेट तक होल्ड करना होगा ताकि जो डिविडेंड का बेनिफिट है वो आप लोगों को मिल पाए। एंड जो डिविडेंड की वैल्यू होने वाली है वो अप्रॉक्सीमेटली 1.75 रुपीज़ से लेकर 6 रुपीज़ तक होने वाली है। अब ये मैं इसलिए कह रहा हूँ because last दो जो साल गए हैं 2021 एंड 2022, उसके अंदर फरवरी के मंथ में कंपनी ने 1.75 एंड 1.75 रुपीज़ का ही डिविडेंड दिया था and highest dividend approximately 6.45 rupees का दिया है। तो मिनिमम हमें 1.75 का डिविडेंड तो देखने को मिलेगा ही पर स्टॉक के ऊपर में एंड मैक्सिमम यह हमें 6 रुपये तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो आप इस अपने रेंज बाउंड को एक सेट कर सकते हो, इसी रेंज के बीच में हमें डिविडेंड देखने को मिलेगा। एंड अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो डिविडेंड की वजह से तो यहाँ पे आप इस स्टॉक के अंदर में इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसी stockmarket से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.